दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ कैसे आप एक अपना लॉन्ग टर्म business बना सकते हैं। अब इसके बारे में बात करना ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मुझे याद है कुछ दो या तीन साल पहले मैंने अपने अंग्रेजी चैनल के ऊपर वीडियोस बना जब बनाता था, जब मैं अपने ecommerce स्टोर शुरू किया था अराउंड साढ़े तीन साल पहले उस उसी चैनल के ऊपर, तो मैं तब से लेके ना कहे जा रहा था लोगों को कि आप अपना ध्यान रखिए और आप फोकस करिए एक ऐसा business बनाने में जो हो Long Term Sustainable Business. तो उसको हम थोड़ा सा और ऐड कर दिया था कि long term sustainable growing business. तो इसका क्या मतलब है, इससे आपका क्या इम्पैक्ट होता है और साथ में क्या ये आपके लिए सही है कि नहीं। एक पॉइंट है इसका कि हर बंदा एक लॉन्ग टर्म business के बारे में एकदम स्टार्टिंग से नहीं सोच सकता। अब क्यों? आजकल देखो, आजकल का सिचुएशन अगर है कि पैंडेमिक जब आया, बहुत लोगों की जॉब्स भी गई, unemployment का आपको पता ही है, न्यूज़ में आता ही रहता है। फिर उसके बाद कई लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ लगा कि यार अब कम हो रहे हैं। Although like e commerce digital opportunity काफ़ी ज़्यादा रहा है पूरे पैंडेमिक में और प्रॉबेबली आगे भी रहेगा। लोगों को एटलीस्ट फील होता है, मन मन के अंदर ना फील होता है कि यार अपॉर्चुनिटी शायद कम हो रही है और थोड़ा प्रेशर ज़्यादा बढ़े जा रहा है पैसे कमाने का, और पैसे कमा के अपने फैमिली को चलाने के लिए थोड़े और टेंशन्स हैं। तो हर बंदा ना स्टार्टिंग से ही ना, अगर मान लो आपने कभी business शुरू नहीं किया तो आप कभी लॉन्ग टर्म business का में सोचने से पहले थोड़ा सा और मैं रिकमेंड करूँगा कि थोड़ा ग्राउंड टू अर्थ आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आपने कोई चीज़ प्रूव ही नहीं किया है तब तक उसके पीछे बहुत बड़ा विजन या बहुत कुछ सोचने सोच के कोई पॉइंट नहीं होता। दिमाग में होना चाहिए कि आप कुछ भी कर रहे हो आगे जाके आप ग्रोथ ही देखना चाहोगे, लेकिन स्टार्टिंग में अब जैसे अगर मान लो मैं अपने करियर में भी देख रहा था, ठीक है, अभी तो बोलने के लिए मेरे लिए बहुत आसान है क्योंकि मेरा जो ecommerce स्टोर है वो मैं चार साल से ऑलमोस्ट मतलब साढ़े तीन साल से चला ही रहा हूँ और प्रॉब्ली आगे भी चलाता रहूँगा, और मतलब वो मेरे लिए एक long term profitable growing business बन गया, ठीक है। बट सब कुछ कुछ स्टूडेंट्स के लिए वो ट्रू होता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों के लिए वो ट्रू नहीं होता, स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्होंने मान लो स्टार्टिंग में शुरू किया और फिर उनका business नहीं चला, उन्होंने बंद कर दिया। तो क्या वो आ, क्या वो गलत है? बिल्कुल भी नहीं यार। उनकी उनका business नहीं चला इसका ये मतलब नहीं है कि उनको business करना ही नहीं चाहिए। ऐसा होता है कि मेरे मैं अपना भी जब लुक बैक करता हूँ तो मुझे भी लगता है कि यार ऐसे कितने सारे प्रोजेक्ट्स थे जो मैंने शुरू किए थे और उनका भी मेरा मतलब गोल तो हर बंदा शुरू कर, करने ऐसे रखता है ना कि हाँ मेरे को इसको बड़ा करना है, तभी बंदा शुरू कर रहा है, मतलब कोई छोटा काम करने के लिए तो नहीं करता शुरू। लेकिन कुछ कुछ ऐसे भी प्रोजेक्ट्स थे मेरे जो मैंने छोटे प्रोजेक्ट्स, मतलब मेरे को पता था कि ये मेरे को थोड़ा बहुत income देगा और उसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात आती है, मैं आजकल देख रहा हूँ लाइक अफिलिएट मार्केटिंग के यूट्यूब चैनल्स काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं आजकल। तो और ज़्यादातर जो अफिलिएट मार्केटिंग सिखाई जा रही है उनमें ऐसा हो रहा है कि ऐसे मॉडल सिखाए जा रहे हैं जिनके थ्रू आप लॉन्ग टर्म business नहीं बना सकते, मतलब एक business नहीं बना रहे हो। हाँ, थोड़ा बहुत इधर उधर गेम खेल रहे हो आप, एक आपने एक छोटा सा फनल बना दिया जो थोड़ा बहुत चल सकता है, लेकिन मतलब बहुत जल्दी सैचुरेट हो जाएगा या कुछ एक प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर आपको नया फनल बनाना पड़ेगा। लेकिन एक प्रॉपर एक business जिसको बोलते हैं ना कि एक रिलायबल चीज़ है, कोई प्रोडक्ट या सर्विस है जो आप सेल कर रहे हैं मार्केट में और उसका डिमांड है और रहेगा उसका डिमांड, लेकिन एक प्रॉपर business सेटअप करने का अभी तक एजुकेशन नहीं दिया जा रहा। अफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू आप प्रॉपर business बना सकते हैं। अगर आप देखिए लाइक ब्लॉगर्स का एग्जांपल देख लीजिए जो प्रॉपर ब्लॉगिंग वगैरह करते हैं, जिन्होंने अपने ब्लॉग को सीरियसली लिया हुआ है, जिन्होंने प्रॉपर अच्छा क्वालिटी कंटेंट, मतलब अगर आप देखो सालों से डाले जा रहे हैं, जैसे उनका था शाउट मी लाउड का एग्जांपल ले लो, ठीक है, उनका मेजर income अफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू होता है, तो सही है ना, मतलब आप आप अफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू प्रॉपर business बना सकते हो। आप ऐसे यूट्यूबर्स का देख लो जिन जो लोग मान लो अमेजन के अफिलिएट कमीशंस कमाते हैं मेनली, उनका मेन सोर्स ऑफ income एक तो यूट्यूब एडसेंस है और एक अमेजन अफिलिएट कमीशन है, तो उनका भी business, कई ऐसे यूट्यूबर्स जो मतलब सालों साल वीडियोस बनाए जा रहे हैं, तो उनका भी लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल business हो गया। तो ऐसा नहीं है कि हमेशा आपको अफिलिएट मार्केटिंग करने के लिए एक लाइक टू पेज फनल बनाना है और फिर ट्रैफिक ड्राइव करना है और फिर अफिलिएट प्रोडक्ट बेचना है और उसके बाद वो प्रोडक्ट या तो सैचुरेट हो गया, कोई नया प्रोडक्ट आ गया, फिर नया फनल बनाओ, तो वो भी एक ऑप्शन होता है। और एक दूसरा जो ऑप्शन है मैं आपको लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल business, उसका भी होता है। अब मैं क्या रिकमेंड कर रहा हूँ और इस इस वीडियो को बनाने का गोल क्या है, क्या होता है ना, अब मेरी अगर बात सुनते हो और मैं of course long term business चाहता हूँ कि आप बनाओ इवेंचुअली, लेकिन स्टार्टिंग में मान लो आपके पास वो स्किल्स या वो पेशेंस या वो डिसिप्लिन या कुछ भी, कोई भी लक फैक्टर, कोई भी फैक्टर अगर आपके पास नहीं है कि आप अपने business को लॉन्ग टर्म के लिए बना सकते हैं, अगर आप वो भी चीज़ें करें जो आपको बस शॉर्ट टर्म income दें, ठीक है, वो भी गलत नहीं है कि आपने कुछ एक चीज़ किया जिसने आपको शॉर्ट टर्म income दिया, उससे आपका थोड़ा कैपिटल आया, फिर आपने कुछ और चीज़ किया उससे आपको शॉर्ट टर्म income आया, उससे आपको और कैपिटल आया, और इवेंचुअली आप अपने कैपिटल को इकट्ठा करके री इन्वेस्ट डिफरेंट डिफरेंट अपने और वेंचर्स के ऊपर कर करके आप कोई एक वेंचर आपका चलने लग जाएगा। लेकिन वो एक वो एक अप्रोच जो होता है उसमें ऐसा नहीं कर सकते आप कि मान लो आपने जो मतलब जो भी प्रॉफिट कमाया, मान लो आपने कोई एक फनल बनाया, ठीक है, कोई अफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए, और उस फनल ने आपको मान लो एक लाख रुपए प्रॉफिट दे दिया, फिर आपने क्या किया, आपने अगले महीने वो एक लाख रुपए निकाल लिए और फिर गाड़ी ले ली, तो फिर आप फिर से ज़ीरो से, ग्राउंड ज़ीरो से शुरू कर रहे हैं। इस इस मॉडल के अंदर ना जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक तो देखो आपके स्किल्स इंप्रूव होते हैं, आप कोई भी फनल बनाओ, कुछ भी करो, कोई भी शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट करोगे जो आपको income देता है, उससे आपके स्किल्स डेफिनेटली इंप्रूव हो रहे हैं, कुछ भी काम तो कर रहे हो ना एटलीस्ट आप, कुछ हो रहा है, इंप्रूवमेंट हो रही है।
तो एक तो वो हो रहा है और दूसरा हो रहा है जो वो income दे रहा है ना, नेट income जो दे रहा है, वो आपके फ्यूचर को फंड कर रहा है। ये याद रखना, फ्यूचर को अगर आप फंड करना चाहते हो अपना, तो ये जो income आप जनरेट करो शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट्स के साथ, ये भी काफ़ी ज़रूरी होता है। अब कई लोग होते हैं जो स्टार्टिंग से ही उनका गोल ही रहता है कि हाँ अब मैं लॉन्ग टर्म, जैसे रितु ने बोला है हमने Long Term Sustainable Business बनाना है, वो करने के लिए जो भी करना है अपन करते रहेंगे और अपना main focus like everything else, हाँ वो भी हो सकता है कि शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट्स है, शॉर्ट टर्म ऐसे सब कुछ करते रहे, बट वो सारा क्या करे, फनल अपना कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म business के अंदर सारा पैसा अपना डाले जा रहे हैं, क्योंकि वो business आगे बलून होता रहे। लाइक मेरे केस में मैंने मेजॉरिटी अगर देखा जाए, मैंने यही किया है कि मैंने अपने ecommerce स्टोर जो मेरा है यूएस इंटरनेशनल वाला, उसको मेरे को बलून करना था, उसको मेरे को बड़ा करना था। वो करने के लिए क्या होता है, अगर आप मान लो लाखों का, लाखों डॉलर एक महीने में सेल करना चाहते हो, तो वो करने के लिए आपको इन्वेंट्री होनी पड़ी आपके पास, उसके लिए इन्वेंट्री के लिए इन्वेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मेरे पास at any given point in time almost like कितना था, आई थिंक दो करोड़ ढाई करोड़ के आसपास की इन्वेंट्री, जो रिटेल वैल्यू होती है ऑफ इन्वेंट्री, मतलब यूएस डॉलर में देखा तो तीन साढ़े तीन लाख डॉलर की इन्वेंट्री हमेशा होती है यूएस वेयर हाउस के अंदर। तो वो कैसे, वो ओवरनाइट थोड़ा ना बना, ऐसे थोड़ा ना कि मेरे पास ढाई करोड़ थे चार साल पहले, मैं बोला ले इन्वेंट्री ले, ऐसे नहीं होता। वो बिल्डअप होता रहता है टाइम के साथ साथ। और कई बार क्या होता है, अपने डिफरेंट डिफरेंट और प्रोजेक्ट से पैसे उठा के मैं उस business के अंदर फंड करते रहता हूँ। तो आपने फ्यूचर को फंड कर रहे हैं, बट आपको एक बात बता दूँ मैं, आपने दिमाग के अंदर ना वो रखिए हमेशा, चाहे आप छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, छोटे छोटे चीज़ें कर रहे हैं, मान लो आपने एक इंस्टाग्राम पेज बनाया एक अफिलिएट प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए या फिर एक ecommerce प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए, वो आपने किया कुछ दिन वो ख़त्म हो गया, फिर उसके बाद आप कुछ और करते हैं, कुछ और करते हैं, बट जो भी आप कर रहे हैं, चुटर मुटर जो भी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट है हर चीज़, कुछ ना कुछ करते रहने से, स्पेशली अगर आप कर रहे हैं with the purpose to make a business in the future, तो ऑब्वियसली वो सही चीज़ है, क्योंकि आपके एक तो स्किल्स इंप्रूव हो रहे हैं, ऊपर से आप कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, ऊपर से आप पैसे भी कमा रहे हैं। ये जो फ्यूचर को फंड करें ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये जो आप Long Term Sustainable Business बनाओगे एंड में जाके, वो एक ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो आपको पता है कि सालों साल चले, और अगर कोई, और इसका गारंटी देखो कुछ नहीं होता, ठीक है। अब जैसे मेरे केस में मान लो मेरा जो मेन प्रोडक्ट है मेरे स्टोर के, मान लो वो चलना बंद हो जाए दो साल बाद, फिर आप बोलोगे यार रितु आपने तो सिर्फ पाँच साल चलाया इस business को, फिर मैं बस पिवट कर सकता हूँ। देखो अब आप जब ऐसे टाइप का business बनाते हो ना, तो आप पिवट भी इजीली कर सकते हैं, क्योंकि आप कस्टमर्स एक्वायर कर रहे हो, ईमेल एड्स एक्वायर कर रहे हो, और मतलब वो बहुत ज़्यादा लोग होते हैं। तो अगर आप नए प्रोडक्ट लाइन शुरू करना चाहते हो या ब्रांड को किसी और डायरेक्शन में लेके जाना चाहते हो, वो ऑप्शंस भी आपके पास ओपन अप हो जाते हैं जितना आपका business लंबा चलता रहता है। तो सबके पास सबकी स्टोरी डिफरेंट रहेगी, सबकी। आप, आप मेरी अगर स्टोरी देखो, मैं आपसे शेयर करते रहता हूँ क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ क्या क्या चीज़ें पॉसिबल है। लाइक डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया में भी, लाइक अपने एक इस लाइक ऑफ होम स्टूडियो ऑफिस में बैठकर भी, मतलब स्टूडियो तो इसलिए क्योंकि मैंने यूट्यूब <laughs> अभी आजकल वीडियोस बनाता हूँ, इसके पहले कोई लाइट, कोई कैमरा, कोई बैकड्रॉप कुछ नहीं होता था। एक प्लेन सा रूम होता था मेरे पेरेंट्स के घर के फर्स्ट फ्लोर के ऊपर, वहाँ पर मेरा टूटा हुआ कंप्यूटर होता था, उसको लेके मैं कुछ कुछ करता रहता था और उससे पैसे आते रहते। आपको कोई फैंसी कोई चीज़ करने की ज़रूरत नहीं होती।
लेकिन ये सब कर करके बिल्डअप कर करके कर करके आप बड़े बड़े लाइक मेरे मेरे को याद है लाइक आई थिंक 2011-12 में मेरे पास एक 4500 स्क्वायर फुट का या आई थिंक 5500 स्क्वायर फुट कुछ बहुत ही बड़ा एक ऑफिस था लाइक बहुत सारा स्टाफ था, वो अफिलेट मार्केटिंग ब्लॉग्स बनाते रहते थे एसईओ करते रहते थे क्लाइंट वर्क करते थे, बहुत कुछ करते थे उन दिनों। तो वो भी एक स्टेज पे आते हो तुम और मेरे को जो पर्सनली जो पसंद आता है वो अपनी करंट लाइफ है। लाइक मैं मेरे को एज ए सोलोप्रेन्योर वाली जो लाइफ है वो मेरे को बहुत ज़्यादा अपील करती है। और having a long term sustainable business ना एक सोलोप्रेन्योर के लिए मस्ट हो जाता है एक टाइम के बाद। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, इससे आपकी लाइफ एक्चुअली बहुत इम्पैक्ट देता है यार। एक ही business ना, वो एक business क्या होता है उससे ना आपको गारंटी, एक एश्योरिटी रहती है कि आपको हाँ अगले महीने पैसे आएंगे, आपको मतलब एक साल बाद एक प्रॉफिट होगा। और क्या होता है वो जो एक business होता है ना वो एक एक्वायरेबल एसेट भी बनता रहता है। यानी अगर आप उस business को मान लो बाद में सेल करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। लाइक मेरे को पिछले साल ऑफर्स आए थे इस business को लाइक बेच खरीदने के लिए, लेकिन वो क्लोज नहीं हो पाए, कुछ कुछ रीजंस थे, मैं कभी बाद में वीडियो बनाऊंगा उसको लेके, लेकिन प्रॉबेबली फ्यूचर में हो सकता है इसको सेल कर दूं और वो एक एग्जिट भी हो जाता है, आपको एक बहुत तगड़ा एक फंड कैपिटल भी मिल जाता है। कैपिटल क्या होता है वो तो आप लाइफ चेंजिंग money होता है वो तो, ठीक है, लेकिन business के थ्रू ही, रेगुलर income के थ्रू भी आपकी लाइफ चेंजिंग money बन जाती है। मैं अपने, मेरा सब कुछ मेरे को उस ecommerce स्टोर ने दिया यार, सब कुछ। मतलब पिछले चार साल में जितना भी कुछ मैंने बीवी को गाड़ी लेके दी है, अपनी खुद की गाड़ी, अपना मेरे ड्रीम कार है बाय the way, जो मेरे को पता नहीं बचपन से चाहिए थे वो गाड़ी। फिर उसके बाद ये अपना अपार्टमेंट, पहले मैंने इसको लोन पे लिया था, फिर उसके बाद उस लोन को पूरा उतार दिया, लाइक बीस साल का लोन था जो दो साल में उतर गया। <laughs> तो वो बट लोन को लेने से पहले भी मैं ऐसे टाइप का नहीं किया था कि मैं टेन परसेंट या बीस ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट करके लोन ले रहा हूँ। मैंने almost fifty fifty five percent down payment किया था, फिर लोन लिया था, वो भी मैंने दो साल के अंदर पूरा उतार दिया, तो पूरा पेड ऑफ। और उसके अलावा मेरे पूरे इन्वेस्टमेंट्स, लाइक मेरे कंपनी के इन्वेस्टमेंट्स, मेरे खुद के इन्वेस्टमेंट्स, जिसके अंदर लाइक बहुत ज़्यादा एफ डीज़, बहुत ज़्यादा लाइक डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे इन्वेस्ट किया हुआ है और बहुत बड़े अमाउंट्स के, तो वो सारा चीज़, ये सब कुछ पॉसिबल हो पाया because of that one e commerce store, ठीक है। और वो मेरा Long Term Sustainable Business जो अभी भी चले जा रहा है, जो प्रॉब्ली फ्यूचर में और क्या क्या मेरे लाइफ में चेंजेस लाएगा मेरे को खुद आइडिया नहीं है, बट उसने इतनी अपॉर्चुनिटीज़ ओपन अप की और इतना कुछ पॉसिबल किया है मेरे लिए। तो उस, उस हिसाब से सोच के देखो, वो एक चीज़ आप ढूंढ रहे हो जिसके ऊपर आपको फोकस करना है। अब वो हर बंदे का डिफरेंट रहेगा गाइस, अब ऐसा आप सोच नहीं सकते कि आपकी भी कहानी मेरी जैसी रहेगी, आपका जर्नी डिफरेंट रहेगा। इनफैक्ट मैं तो चाहूँगा कि किसी भी कहानी मेरे जैसी, मतलब मेरी जैसी कहानी अगर आपको चाहिए ना, मतलब आपको इतने अप्स एंड डाउन्स देखना है ना, एक बंदा पागल हो जाए। अगर किसी के पास लाइक मेंटल स्ट्रेंथ बहुत स्ट्रांग होना पड़ेगा अगर आपको मेरी ऐसी कहानी चाहिए। मैं अभी आपको लास्ट तीन चार साल की कहानी बता रहा हूँ, मेरी कहानी कम से कम से कम पंद्रह साल से चली जा रही है इस डिजिटल मार्केटिंग के business के अंदर। तो बहुत अप्स एंड डाउन देखे, बहुत कुछ देखा है। तो मैं आपको वही वही रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप अपने हिसाब से देखो आपका करंट सिचुएशन क्या है। हर बंदे के पास पैसे डिफरेंट होते हैं, हर बंदे के पास, ये देखो shopify के मेरा एक नया वो मैं लिया ना, अम, क्या कहते हैं वो एप्पल वॉच, तो उसमें ये ऑर्डर नोटिफिकेशंस भी आने लग जाते हैं। पहले सिर्फ फ़ोन पे आते थे, अब एप्पल वॉच पे भी आते हैं। आज ही लिया यार, आज ही अनबॉक्सिंग किया था इसको, तो अभी सीख रहा हूँ कैसे कैसे करके काम करते, बट सही लगा। पहला नोटिफिकेशन मैंने देखा और सही है, आपके साथ बात करते हुए आ गया। तो जो हम बात कर रहे थे, लाइक हर बंदे की डिफरेंट कहानी है, हर बंदे के पास डिफरेंट मतलब पैसे डालने के लिए, किसी के पास ज़ीरो बजट के साथ शुरू कर रहे हैं, कोई कोई लोग शुरू कर रहे हैं मान लो पाँच हज़ार रुपये के बजट के साथ, कई लोग शुरू कर रहे हैं एक लाख, दो लाख, पाँच लाख बजट के साथ। सो हर बंदे की कहानी डिफरेंट रहेगी और हर बंदे का काम करने का तरीका उस बजट को के हिसाब से डिटरमाइन होगा। और सिर्फ वो नहीं कि उनका जो डेडिकेशन है, उनका जो डिसिप्लिन है, वो कितने घंटे लगा रहे हैं एक दिन के अंदर, कितना लगा सकते हैं वो, और उनका ब्रेन पावर कैसे काम करते हैं, क्या उनके फेवर में लक चलता है कि नहीं, बहुत सारे फैक्टर्स हैं। बहुत लोग कहेंगे कि लक फैक्टर नहीं होता, मैं उसके आई एम नॉट सहमत विद दैट. लक फैक्टर आपको चाहिए, हर business के अंदर लक फैक्टर चाहिए होता है, लेकिन ऐसा होता है कि जितना आप काम करते रहते हैं ना, उतने आपको रियलाइज होगा कि आपका लक भी थोड़ा बहुत आपके फेवर में आता रहता है। द ओनली वे लक आपके हिसाब से काम नहीं करता, जो लोग कहते हैं ना मैं अनलकी हूँ, वो ऐसे लोग होते हैं जो गिव अप कर जाते हैं। जो लोग नहीं गिव अप करते, काम करते रहते हैं ना, तो लक ऑटोमेटिकली किसी ना किसी तरीके से उनके पास आता ही रहता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना। मैंने आपसे यही बात करनी, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म क्या आपको करना चाहिए, कैसे आपका मेंटल स्ट्रेंथ बनाना है। मतलब मैं आपको ओवर टाइम मतलब जितने जितने वीडियोस बनाता रहूँगा, मैं आपको और भी चीज़ें बताता रहूँगा, लेकिन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है जो मेरे को आप लोगों के साथ करनी थी। अगर आपको पसंद आए नीचे डेफिनेटली लाइक को दबाओ और कमेंट्स के अंदर बताओ कि आपको मेरा चश्मे के बिना वाला कैसा लगा, क्योंकि मुझे लगा कि यार थोड़ा कुछ चेंज अराउंड करते हैं और देखते हैं कि चश्मे के बिना कैसे करके सीन रहता है। शायद आप लोगों को पसंद आए, शायद ना आए, ना भी आए तो फिर कुछ वीडियोस तक तो ट्राई करेंगे ही, देखते हैं कैसे करके काम करता है। आपको मैं अगले बार मिलता हूँ, तब तक के लिए ओके टाटा, बाय बाय।